jai mata di दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग फिट फाइन एंड हैप्पी होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। और आज है सोमवार, आज है होली अष्टमी का फास्ट और अभी टाइम हो रहे हैं पौने पाँच, मतलब चार बजे के समय मैं उठी थी, बट उसके बाद मैंने खाना वाना बनाया। तो यहाँ पे मैं किचन का अपना सारा काम डन कर चुकी हूँ। खाना बनाना, लंच पैक करना, बर्तन वगैरह साफ़ करना, किचन को एकदम प्रॉपर तरीके से क्लीन करना, जो डेली क्लीनिंग होती है वो। उसके बाद अब मैं आ गई हूँ डीप क्लीनिंग करने के लिए अपने रूम की। तो आज मैं करने वाली हूँ अपने बेडरूम की डीप क्लीनिंग और आज से ही जो है मेरी दिवाली की क्लीनिंग शुरू हो रही है। तो यहाँ पे मैंने तकिए वगैरह सब उठा के अंदर रख दिए हैं, क्योंकि सबसे पहले मैं जो गद्दे हैं इनको बाहर रखने वाली हूँ धूप में। मतलब आज जो है पूरे दिन मैं इनको धूप में रखूँगी ताकि इसके अंदर थोड़ी बहुत भी नमी हो तो वो अच्छे से ड्राई हो जाए। और यहाँ पे बेडशीट के नीचे मुझे किसी ने पूछा था कि मैं ये क्या बिछाती हूँ, तो ये मैट्रेस प्रोटेक्टर है। वैसे चीकू टॉयलेट नहीं करता है बेड पे, बट फिर भी अपनी सेफ्टी के लिए मैं इसको बिछाती हूँ कि बच्चा है पानी वगैरह दूध वगैरह या वॉमिटिंग वगैरह कर दे तो गद्दे तक वो चीज़ ना जाए और एकदम मतलब गद्दे सुरक्षित रहें। तो यहाँ पे गद्दों को मैं बाहर निकाल दूँगी मेरे हस्बैंड की हेल्प से, ये मेरी हेल्प कर देंगे निकलवाने में गद्दों को। और सारे दिन गद्दों को सिकने दूँगी बाहर। और गद्दे के कवर वगैरह नहीं धो रही हूँ। ये जो कवर धोना, पर्दे धोना, ये जो काम है ये मैं जून की छुट्टियों में करती हूँ, जब हमारी छुट्टियाँ पड़ती हैं एक महीने की, उस टाइम पे। तो यहाँ पे इस कमरे में जो भी ऐसा सामान है जो कि धूल मिट्टी से ख़राब होगा उन सभी को मैं हटा के दूसरे कमरे में रख दूँगी। और ये जो टेडी बियर वगैरह है ये तो मुझे धोने भी हैं। तो यहाँ से नीचे से सारा सामान मैंने बाहर रख दिया है जो बाहर रखने का है। उसके बाद सबसे पहले मैं फ़ैन को क्लीन कर लूँगी, क्योंकि फ़ैन काफ़ी गंदा हो रहा था मेरा, तो बार बार पोंछ रही हूँ और बार बार वो जो साइडों में मतलब डस्ट हो जाती है उसको नीचे झड़का रही हूँ। और एक बार तो सूखे कपड़े से मैंने इसको पोंछ लिया है और उसके बाद मैं इसको गीले कपड़े से दो बार पोंछ लूँगी, जिससे कि पंखा जो है अच्छे से क्लीन हो जाएगा। और मेरी मम्मी के घर तो ना मेरी मम्मी पंखों को उतार के ही बेड के अंदर रख देती है, फिर गर्मी में दोबारा लगाती है, कहती है पूरी सर्दी जो है ये गंदे होते रहते हैं, बार बार पोंछने पड़ते हैं। उसके बाद जो ये सीनरी वगैरह लगी है इनको हटा दूँगी और बांस वाली बड़ी झाड़ू से जो है सारे जाले वगैरह साफ़ करने की कोशिश करूँगी। वैसे इतने जाले होते नहीं हैं क्योंकि देखो क्लीनिंग करते ही रहते हैं, बट दिवाली की सफाई में ये होता है कि चीज़ें डीक्लटर भी हो जाती हैं और सफाई भी हो जाती है।
तो यहाँ पे कोनों से लेके और दीवारों पे भी मैं जो है झाड़ू को अच्छे से फेरूँगी, चाहे आप कितनी सफाई कर लो बट हल्की हल्की से जो धूल है ना वो दीवारों पर आ जाती है। मतलब अगर आप कपड़े से पोंछोगे ना तो आपको पता चलेगा कि हाँ हमारी दीवारों पे भी जो है धूल है। देखा जाए तो सब कुछ साफ़ है और अगर ना देखा जाए तो सब कुछ गंदा है। ये अपना अपना नज़रिया है सफाई करने का। तो यहाँ पे दीवारों पे सब पे जो है मैं झाड़ू फेर लूँगी और पूरे कमरे में जो है एक बार मतलब झाड़ू लगा दूँगी। कहने का मतलब ये है दीवारों पे, छत पे और छत के ऊपर जो वो वर्क होता है ना पुट्टी से, उसके ऊपर सब पे मैं झाड़ू अच्छे से फेर दूँगी। और उसके बाद जो है ड्रेसिंग के पीछे भी काफ़ी कूड़ा हो जाता है, मतलब जो चीज़ सरक सकती है ना उनको सरका के पोंछूंगी, बेड को नहीं सरकाऊंगी क्योंकि इतना बड़ा रूम है नहीं और बेड अगर सरकाने लगे तो काम इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा जिसकी कोई हद नहीं है। और मुझे अभी जो है स्कूल भी जाना है, मतलब मेरा जो डेली वर्किंग डे है वही है, उसी के बीच में ही जो है मैं सफाई कर रही हूँ। तो यहाँ पे ड्रेसिंग के पीछे से भी मैंने सारा मोटा मोटा सा कूड़ा निकाल लिया है और हाथ की हाथ ही यहाँ पे पोछा लगा के मैं ड्रेसिंग को उसकी जगह पे सेट कर दूँगी। और यहाँ पे जो है बेड के ऊपर भी जैसे भाई पंखा भी साफ़ किया है, जाले भी झड़काए हैं, तो थोड़ी सी कूड़ा सा हो गया था उसको भी मैं नीचे कर दूँगी ताकि जब झाड़ू निकालूंगी तो उसके साइड से निकल जाएगी। तो बेड के नीचे ना मतलब मेरी जो झाड़ू भी इतनी लंबी नहीं है, मतलब मैं कोशिश करती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा नीचे से जाके झाड़ू निकालूँ, बट आज जो है बांस की झाड़ू से जो मोटा मोटा कूड़ा है वो सारा निकाल लूँगी जो कि बेड के नीचे गया हुआ है दोनों साइड से, इस साइड से भी और ये जो इसके साइड में बिल्कुल टच वाली साइड है यहाँ से भी बांस की झाड़ू से मोटा मोटा सारा कूड़ा निकाल लूँगी। और उसके बाद जो डेली वाली झाड़ू होती है वो लगाऊंगी पूरे घर में। दिखा इसी रूम की रही है क्योंकि डस्टिंग इसी रूम की हो रही है इस वजह से, क्योंकि वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहती हूँ। बट अभी जो झाड़ू लग रही है वो पूरे घर की लग रही है, बट पूरे घर में कोई डस्टिंग नहीं हुई है क्योंकि अब डेली एक एक कमरे की डस्टिंग होगी तो टाइम वेस्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। जॉब पे भी जाना है और घर के और भी बाकी काम है। बट झाड़ू पोछा इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड आज घर पे ही रहेंगे तो पूरे दिन वो फिर इधर से उधर घूमेंगे, पैरों को गंदा लेके सोफे पे चढ़ेंगे। दूसरा आज होली का फास्ट है, तो जब फास्ट वगैरह होता है जब तो हम पोछा झाड़ू की मतलब छोड़ ही नहीं सकते हैं उसको। तो बिल्कुल मोटा मोटा सा पोछा लगा रही हूँ, ऐसा नहीं है कि एक बार धोया दो दो बार लगा रही हूँ, नहीं, बस एक बार धोया और पूरे कमरे में जो है फेर दिया, मतलब दोबारा दोबारा नहीं लगा रही हूँ। एक फॉर्मेलिटी टाइप्स पूरी कर रही हूँ कि बस ऐसा हो कि बस घर में झाड़ू पोछा हो गया है, कोई आए तो घर मतलब गंदा ना नज़र आए, बस इसलिए मैं आज का झाड़ू पोछा कर रही हूँ। उसके बाद झाड़ू पोछा करने के बाद मैं फटाफट नहा ली हूँ और ये मैंने साड़ी पहनी है जो कि आपने लास्ट वीडियो में देखा होगा, मैंने इसका ब्लाउज़ स्टिच किया था। इसके बाद अब मैं करूँगी अपनी होली अष्टमी की पूजा। तो पहले अपनी माता रानी की पूजा कर लेती हूँ जो कि हम डेली करते हैं वो। और जो मैंने सर पे ओढ़ा हुआ है ये हमारे यहाँ हरियाणा में पीलिया बोलते हैं इसको, और इसको ओढ़ कर ही हम सारी पूजा करते हैं, चाहे वो दिवाली की हो, चाहे वो किसी फास्ट की हो, या फिर जो शादी के टाइम पे एक चुनरी उठाई उड़ाई जाती है उसको। तो यहाँ पे आप एक मटका देख रहे होंगे छोटा सा, मिट्टी वाला, उसके अंदर गेहूँ भर दिए हैं और उसको धागे से बांध भी दिया है और उसके चारों तरफ तिलक भी लगा दिया है। उसके बाद एक सूट और उसके ऊपर कुछ पैसे मैं अपनी ननद के लिए रख दूँगी। हमारे यहाँ ये अपनी ननद को दिया जाता है। और यहाँ पे पानी लोटा लेके और हाथ में थोड़ा सा अनाज ले लिया है और मैं कहानी जो है फ़ोन में ही सुन लूँगी। मैंने सोचा था मेरे हस्बैंड मुझे सुना देंगे, बट वो अभी तक नहाए नहीं है, तो फिर मैंने सोचा मैं फ़ोन में खुद ही पढ़ लूँगी या सुन लूँगी। तो यहाँ पे मैं अपनी कहानी सुन रही हूँ और बच्चों के लिए ये फास्ट होता है। तो चीकू को मैंने अपने पास बिठा लिया है और उसके बाद चांदी की अंगूठी से अर्घ दे दूँगी सूरज को। और ये देखिए, ये है मेरा फाइनल लुक। तो ये साड़ी कुछ ऐसी है और पहनने के बाद कुछ ऐसी लग रही थी। तो मैं स्कूल से आ चुकी हूँ और अभी टाइम हो रहा है पौने छः बजे का टाइम है। तो खाना वाना मैं बना चुकी हूँ आने के बाद और ये बर्तन बस मुझे धोने हैं। तो कुकिंग वगैरह की कोई वीडियो नहीं दिखाई थी क्योंकि मैं डीप क्लीनिंग दिखाना चाहती थी आप लोगों को। तो अब मैं इन बर्तनों को साफ़ कर लूँगी, इतने छः बज जाएंगे। उसके बाद मैं मेरे हस्बैंड को उठा के और दोबारा से जो है मैं कमरे के गद्दे बाहर रख दूँगी, मतलब जो हमारा ड्राइंग रूम है उसके अंदर, और फिर मैं क्लीनिंग करूँगी तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो अभी आपने पीछे देखा कि सुबह मैं काफ़ी काम करके गई थी। अब जो है मेरा ये जो कबर्ड है इनको क्लीन करना बाकी है, अंदर से ड्रेसिंग क्लीन करनी है और खिड़की दरवाजे पोंछने हैं और बेड को अंदर से क्लीन करना है। तो सबसे पहले इस वाले कबर्ड के पोर्शन से शुरू करती हूँ। इसके अंदर मेरी साड़ियाँ और मेरे डेली के मैं कपड़े रखती हूँ, तो इन सबको मैंने निकाल के अच्छे से यहाँ से पोंछ लूँगी। ऊपर साड़ियाँ नहीं छेड़ी हैं क्योंकि ये भी कुछ दिन पहले ही मैंने दोबारा सेट की थी, तो कोई नीड नहीं थी छेड़ने की। अगर ऐसे अगर एक एक चीज़ करूँगी तो बहुत टाइम लग जाएगा, बट मुझे पता है कि जहाँ गंदा है, जहाँ मुझे करे हुए काफ़ी टाइम हो गया है, उनको क्लीन करूँगी। तो यहाँ पे मैंने अपने डेली के कपड़े, सर्दियों में ओढ़ने वाली चादर वगैरह यहाँ पे ये सब कुछ सेट कर दिया है। और इन अलमारियों में से बहुत सा सामान ऐसा है जो कि बेड के अंदर जाएगा, जिनको कि मुझे यूज़ करे छः छः महीने हो जाते हैं, मतलब तीन महीने, चार महीने, छः महीने में वो चीज़ें यूज़ में आती है, तो मैं उनको बेड से भी निकाल लूँगी। क्योंकि अब जो गर्म कपड़े निकले हैं ना, वो भी मुझे इसी अलमारियों के अंदर ही कहीं ना कहीं सेट करने हैं। तो इस अलमारी में से काफ़ी सामान बेड के अंदर जाएगा। और अब इसके बाद जो मैं आपको दिखाऊंगी उस अलमारी में से जो है काफ़ी सामान बेड के अंदर चला जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ी बहुत हेल्प ये भी करवा रहे हैं, ये वाली अलमारी, इससे भी काफ़ी चीज़ें बेड के अंदर जाएंगी। और ये जो सारा सामान है ये ऊपर वाली मैं अलमारी में सेट करूँगी ताकि यहाँ पे मैं गर्म कपड़े रख सकूँ। और दिवाली की सफाई में ना सबसे बेस्ट चीज़ ये होती है कि बहुत सारी चीज़ें डीक्लटर हो जाती है, जैसे दवाइयाँ वगैरह हैं, मेकअप का कोई सामान है, या फिर साबुन वगैरह के जैसे कि डब्बे खाली हो चुके हैं, उनके अंदर एक एक साबुन ही है, उसके ऊपर भी हमने उसे रख रखा है। तो सबसे बेस्ट पार्ट होता है कि चीज़ें डीक्लटर हो, हो जाती हैं, जो चीज़ें यूज़ की नहीं हैं उन्हें हम निकाल देते हैं। तो यहाँ का सारा सामान भी मैंने ऊपर वाली अलमारी में सेट कर दिया है और यहाँ पे रख दिए हैं गर्म कपड़े। और जो मेरे घर में पहनने के गर्म कपड़े हैं ये मैं ऊपर वाले पोर्शन में ही रखूँगी, जहाँ पर कि मैं अपने घर में पहनने के कपड़े रखती हूँ वहाँ पे।
और ये गर्म कपड़े ना हमने दशहरे की, दशहरे के आसपास जब बारिश हुई थी तभी निकाल लिए थे, क्योंकि उस टाइम ऐसा लग रहा था कि अब गर्मी नहीं होगी, अब सीधा ठंडी बढ़ेगी, तो मैंने निकाल के रख लिए थे, इनको सेट कर लिया है। और ये इसी अलमारी में एक ये बॉक्स है जिसके अंदर कि मैं अपनी बैंगल्स वगैरह रखती हूँ। इसमें कई बैंगल्स ऐसी हैं जिनके नग निकल चुके हैं या फिर कोई लाख के कड़े हैं जो टेढ़े हो गए, तो उन सबको भी मैंने निकाल दिया है। और यहाँ पे देख सकते हैं पूरा इसको मैंने अच्छे से सेट कर लिया है, क्लीन कर लिया है। नीचे जो स्पेस मैं आपको दिखा रही थी वहाँ पे भी गर्म कपड़े जाएंगे और ये सारा सामान जाएगा बेड के अंदर। अब मैं कर लूँगी चीकू की अलमीरा की सफाई। इसके अंदर भी कुछ ऐसे कपड़े हैं जो कि मुझे अब बेड में रखने हैं, जो कि हाफ स्लीव्स की टी शर्ट है। वैसे बहुत से कपड़े तो मैंने दशहरे पे ही रख दिए थे, जो ठंडे कपड़े थे गर्मी में पहनने के वो सब। तो यहाँ पे गर्म सर्दी वाले कपड़े नहीं हैं, बस पूरी बाजू वाले कपड़े हैं यहाँ पे चीकू के। और अब यहाँ पे बेड खोल लिया है, लास्ट जो है बेड बचा है, इसके बाद ड्रेसिंग हो रहा है। तो यहाँ पे कुछ ये टी शर्ट्स हैं जो कि पवन सिर्फ गर्मियों में ऑफिस में पहनते हैं, सर्दियों में नहीं पहनते हैं। तो मैं भी प्रेस से बच गई, अच्छा हुआ मैंने कल सारे कपड़ों की प्रेस नहीं करी, नहीं तो इनको प्रेस करके रखना पड़ता। और जब ये निकलना निकालते इनको तब भी इनको वॉश करके प्रेस करना पड़ता। तो बस इनको सीधा तय करके, और यहाँ पे जो थैला दिख रहा है ना फैना का, इसमें सारे गर्मी वाले कपड़े हैं मेरे हस्बैंड के, चीकू के निक्कर वगैरह, टी शर्ट वगैरह जो कि गर्मी में पहने जाते हैं वो। तो इस वाले बेड को भी, इस वाले पोर्शन को सॉरी मैंने सेट कर दिया है। अब ये जो बेड के ऊपर बचा हुआ सामान है इसको मैंने इसमें सेट कर दिया है। और ये हर एक चीज़ दिखाती ना सेट करना, तो वीडियो इतना लंबा हो जाता कि चौबीस चौबीस घंटे का वीडियो बन जाता। उसके बाद अब मैं कर दूँगी विंडो क्लीन। अब विंडो क्लीन करने के बाद सिर्फ ड्रेसिंग बचता है बस, तो इसको अच्छे से क्लीन कर दूँगी। और वैसे गर्मियों में इसको हम खोल के रखते हैं, बट सर्दियों में भी बंद रहेगा तो इतना गंदा भी नहीं होगा। और उसके बाद बेड को भी पोंछ दिया है। वैसे ये तो डेली साफ़ होने वाली चीज़ है, पर एक मन में ये था ना कि एकदम ऐसा लगे चकाचक कि हाँ भाई कमरा एकदम चमक गया है। तो इसको भी मैं अच्छे से गीले सूखे कपड़े से अच्छे से क्लीन कर लूँगी। और ये डेली भी क्लीन होता है। और अब ऐसा लग रहा था मतलब पूरा कमरा जब सेट हो गया था ना कि हाय कितना सुकून भरा, कितना साफ साफ सा ये कमरा है। अब यहाँ पे मैं बिछा दूँगी गद्दे, क्योंकि अब ड्रेसिंग बाद में कर लूँगी। चीकू का सोने का टाइम हो चुका है, साढ़े आठ बजे लगभग का टाइम है अभी। तो यहाँ पे मैंने गद्दे वगैरह अपने आप ही सेट कर लिए हैं और मेरे गद्दे बहुत भारी हैं, काफ़ी टाइम लगा मुझे इनको वहाँ से लाने में और सेट करने में। उसके बाद चादर बिछा दूँगी और चादर के ना चारों कोनों पे मैं नोट बांध के तब बिछाती हूँ। कई बार आप देखना मॉर्निंग के टाइम भी मेरी चादर एकदम ऐसे कैसी रहती है, ये टस से मस नहीं होती, बस हल्की सी इसके ऊपर सलवटें होती हैं और वो मैं ठीक कर लेती हूँ और मेरी चादर नहीं सिमटती है बिल्कुल भी। तो यहाँ पे अब बस बेड के ऊपर ये तकिए वगैरह लगा दूँगी, जो सामान यहाँ पे सेट करना है वो। और ये देखिए चीकू मेरी हेल्प कर रहा है। मैं उस कोने में ना हमेशा तकिया लगाती हूँ क्योंकि वहाँ पे प्लग है ना, तो मुझे डर लगता है कभी मेरा हाथ लग जाए या चीकू का लग जाए।
तो अभी टाइम हो रहा है साढ़े आठ का और मेरा मतलब इस कमरे का सब कुछ क्लीन हो गया है, सिर्फ एक ड्रेसिंग क्लीन नहीं हुआ है, इसको भी मैं करके सोऊंगी। बट पहले मैं चीकू को सुला दूंगी क्योंकि साढ़े आठ बजे का टाइम हो चुका है। ये बहुत लेट उठेगा अगर मैंने इस टाइम इसको नहीं सुलाया तो। और अलमारी अलमारी सब कुछ क्लीन कर दिया है, दरवाजे खिड़कियाँ सब, बस ड्रेसिंग रह गया, इसको चीकू को सुलाने के बाद क्लीन करूँगी। तो चीकू यहाँ पे सो चुका है और अब मैं कर लूँगी अपने ड्रेसिंग की क्लीनिंग। तो ये ना फ़ोन के दो बॉक्सेस हैं, मतलब एक ढक्कन है और एक नीचे का बॉक्स है। इस तरीके से मैंने कई जो है ऑर्गेनाइज़र बनाए हुए हैं जिसके अंदर की मैं चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करके रखती हूँ। और अब क्या है, इससे क्या होगा, कुछ चीज़ें तो डीक्लटर हो जाएंगी। जो नेल पेंट सूख चुकी हैं उनको निकाल दूंगी, जो लिपस्टिक्स का मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ, जो सूख चुकी हैं या फिर मैंने बहुत टाइम से यूज़ ही नहीं किया, एक्सपायर हो गई हैं, उनको निकाल दूंगी। तो इस तरीके के बॉक्सेस में रखने का एक फ़ायदा ये भी है, अगर आप इनको खुला किसी और पैकेट के अंदर रखते हो तो आपको ढूंढनी पड़ेगी कौन सा कलर है, कहाँ पे है, इस तरीके से। और इसके अंदर क्या है, एकदम अरेंज होती हैं, ड्रेसिंग भी दिखने में नीट एंड क्लीन लगता है। और अगर हमें जो भी कलर चाहिए वो हमें अलग से दिखाई दे रहा है, हम उसको यूज़ करके और दोबारा इसके अंदर ही रख सकते हैं। मतलब सारी चीज़ें हमारी आंखों के सामने हैं कि हमें और ना कई चीज़ें ऐसे कि बहुत दिन से यार ये वाली लिपस्टिक नहीं लगाई है, सामने दिखेगी तो फिर हम उसका यूज़ कर लेते हैं। तो इस तरीके से मैंने ये कुछ बॉक्सेस बनाए हुए हैं जिससे कि मेरा ड्रेसिंग जो है अच्छे से ऑर्गेनाइज रहता है। और जैसे कि ये शैम्पू है, हम लोग पाउच वाले शैम्पू यूज़ करते हैं, ये थोड़े अफोर्डेबल होते हैं। तो इनके लिए भी मेरे पास एक बॉक्स है जिसके अंदर कि मैं इनको इस तरीके से काट के और जो है रख दूँगी, जैसे कि जब भी यूज़ हो तो इसमें से एक पाउच लिया और यूज़ कर लिया। ऐसे अगर शैम्पू के पाउच को गोल गोल करके रखूँ ना तो फिर वो अच्छा सा नहीं लगता है देखने में, अनटाइडी सा हो जाता है। तो यहाँ पे ड्रेसिंग का ऊपर वाला पोर्शन अच्छे से क्लीन हो चुका है। अब ये नीचे के तीनों रैक रह रहे हैं तो इनको मैं अच्छे से पोंछ के इनके अंदर अखबार बिछा के और इसके अंदर सारा सामान सेट कर लूँगी। तो ये मेरे चूड़े का बॉक्स है। और ऐसे ही मैंने ना कई, जैसे कि एक मैं अभी आपको दिखाती हूँ, ये देखिए बैंगल ऑर्गेनाइज़र है जिसके अंदर कि मैंने अपने हर कलर की बैंगल रखी हुई हैं अलग अलग, उनको सेपरेट करके कि जब चाहिए हो तो टाइम पे मिल जाएं। और ये बॉक्स है जिसको कि हाफ इसके अंदर गत्ता लगा के, हाफ में तो है जूड़ा पिंस और जूड़ा, और हाफ में है सेफ्टी पिंस वगैरह। और ये एक डब्बा है जिसके अंदर कि मैं सारे, मतलब चेंज किया है इस डब्बे को, ये टूट गया था, इसके अंदर मैं सारे ही हेयर एसेसरीज़ रखती हूँ, जैसे कि क्लेचर, क्लिप्स, रबड़ बैंड वगैरह, ताकि एक ना मिले तो दूसरा इसमें से फट निकाल के और यूज़ कर लें। और ये कुछ डब्बे हैं जो जिनके लिए कि मेरे पास कोई ऑर्गेनाइज़र नहीं था, तो जिसके अंदर ही डब्बे में आए थे उन्हीं के अंदर ही मैं इनको सेट करके रख दूँगी। तो यहाँ पे जो ट्रांसपेरेंट डब्बा है वो है मेरी डेली यूज़ की बैंगल जो कि मैं स्कूल में पहन लेती हूँ। और ये है मेरे किसी सूट साड़ी के साथ के मतलब कॉम्बिनेशन के, तो इनको मैं उनके साथ पहनती हूँ। तो यहाँ पे मेरा ड्रेसिंग जो है सारा बस क्लीन हो चुका है अच्छे से। और यहाँ पे कुछ चीज़ें रह गई हैं, वो मैं अभी बाद में सेट कर लूँगी। और यहाँ पे एक चीज़ दिखाती हूँ कि जैसे ही मैंने सफाई की और जो जो कूड़ा फेंकने का था उसको मैंने नीचे नहीं डाला, एक जो है इस तरीके से टब रख लिया था, उसके अंदर सारा कूड़ा वगैरह मैं डालती रही ताकि कमरा अनटाइडी नहीं हुआ।
तो चलिए अब इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड कर देती हूँ। सिर्फ ये जो कूलर के ऊपर टेडी बियर रखा था ये धोना बाकी है, और चेयर, चेयर सबसे आखिरी में धोऊंगी। और ये जो जाली वाला गेट है ये कल सुबह मॉर्निंग में धोऊंगी। और ये कमरा मेरा बिल्कुल डीप क्लीन हो चुका है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा या आपके लिए हेल्पफुल होगा कि किस तरीके से अपने जॉब के साथ हम अपनी दिवाली की क्लीनिंग कर सकते हैं। तो bye bye, tata, good night, jai mata di.